दोस्तों अगर आपका AdSense Account है और आपके AdSense Account में Action Require दिसी Something to Check in your AdSense Payment Account कुछ इस तरह का Notification हो रहा है तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा यहाँ पर Go To Payment पर क्लिक करके Farm Fill Up करना होगा अगर आप Farm को Fill Up नहीं करते हैं तो आपका AdSense का जो Payout है यानि Payment है उसको Hold कर दिया जाएगा आपकी Payment आपके Account में नहीं आएगी ऐसे में आप इस Farm को जरूर Fill Up कर लें अब हम बात कर लेते हैं इस Farm को कैसे Fill Up करना है लेकिन उससे पहले यहाँ पर अगर आप देखेंगे यहाँ पर Arrow बना हुगा अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ यहाँ पर लिखा एटसंस फार यूटूब पेमेंट एकाउंट तो अगर आपका यूटूब चैनल है या फिर आप ये वेबसाइट ओनर है आपको कुछ इस तरह का नोटिफिकेशन सो रहा है तो आपको इस डिटेल को Fill Up करना ही होगा चलिए हम क्या करते हैं यहाँ पर Go To Payment पर क्लिक कर लेते हैं Go To Payment पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर लिखा हुए पेमेंट एकाउंट तो यहाँ पर एटसंस लिख करता है तो भी यहाँ पर आपको सो करेगा यह वाला नोटिफिकेशन तो अगर आपको यह नोटिफिकेशन सो हो रहा तो अब आपको क्या करना है यहाँ पर देखेंगे एरो बना हुआ है आपको यहाँ पर एरो पर किलिक को यह वाला notification सो रहा और यहाँ पर लिखा हुआ है अगर आप इस farm को fill up नहीं करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर लिखा वी तो hold up to 30% 30% आपका payment जो है hold कर लिया जाएगा या फिर यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ हुआ है pay out completely until to submit और यहाँ पर इसको भी hold कर लिया मतलब 30% payment hold किया जाएगा यह हो सकता है complete payment को भी hold कर दिया जाएगा अगर आप इसको fill up नहीं करते हैं या प्रूप has been accepted तो आपको सबसे पहले क्या करना इस फार्म को fill up कर लेना आप इस फार्म को कैसे fill up करेंगे इसके लिए हमने पहले से एक वीडियो बनाया हुआ है आप उस वीडियो को देख सकते हैं वीडियो के नीचे आप देखेंगे यहां पर प्रोसे जाओ रहो रहा है और यहां पर देखेंगे तो यहां पर सिंगापूर टेक्स इंफो वाला जो हमारा यहां पर 31 December 2024 को expire हो रहा तो ऐसे बहुत अब हमको क्या करना है यहाँ पर इसको update करना update करने के लिए यहाँ पर देखे submit new form लिखा हुआ आप यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर यह वाला जो detail आपको submitted दिख रहा है तो यह date change हो जाएगा और expiry date भी change हो जाएगा जब आप submit new form पर click करेंगे और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर 31 December 2024 लिखा हुआ है तो यहाँ पर 3 साल का इसकी validity होता है आप जो भी form यहाँ पर fill up करेंगे तो अगर आप फिर से fill up कर रहे हैं तो यह 3 साल बात फिर आपको दुबारा fill up करना पड़ेगा तो ऐसे में आप देखेंगे यहाँ पर notification भी same चीज लिखी हुए 31 December 2024 और यहाँ पर expiry date यही लिख हुई है मतलब आपको 31 December 2024 से पहले इस form को fill up कर लेना है और अगर आप 31 December 2024 से पहले fill up नहीं करते हैं तो आपका Google AdSense का जो payment है उसको hold किया जा सकता है ऐसे में इस form को जरूर fill up करें अब चली हम बात कर लेते हैं इस form को कैसे fill up करना तो इसके लिए आपको यहाँ पर submit new form पर click कर देना है जैसे click करेंगे यहाँ पर note देखेंगे तो pop up open हो चुका और यहाँ पर लिखा if you start new form your previously submit form will be remove मतलब इस form को अगर आप fill up करेंगे तो आपका जो यह previous वाला फार्म है यह remove हो जाएगा तो अब हम start new form पर click कर देंगे और यहाँ पर देखें यहाँ पर लिखा हो कुछ details इसको आप पढ़ना चाहते है तो पढ़ सकते नहीं तो यहाँ पर लिखा वो 15-20 मिनट इस form को fill up करने में लगेगा time और टेक्स वारे में जनकारी दी हुए तो आप इसे पढ़ना चाहे तो पढ़ना चाहे तो आप यहाँ पर फार्म पर click कर देंगे अब यहाँ पर एक pop-up फिर से open हो चुका है अब यहाँ पर आपको क्या करना है यहाँ पर फिर दुबारा से login करना है तो आपका एडसर्क्र का या हीट पासवर्ट था आपने देख सके हैं यहाँ पर सो उधर अब आपको यहाँ पर password इंटर करके login कर ले ना तो चलिए हम यहाँ पर login कर लेते हैं एक बाद हम next पर click कर देंगे तो देखिए process complete होने के बाद कुछ इस तरह का आपके सामने interface सो होगा अगर आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर लिखा what type of account तो अब आपको क्या करना है अगर आपका business account है तो आप non individual या entity को select करेंगे और अगर आपका business account नहीं है तो आप individual को select करेंगे यहाँ पर मेरा business account नहीं है तो मैं यहाँ पर individual को select कर दिया हूँ individual को select करने के बाद आप आपको यहाँ पर next पर click कर देना है नेस्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर लिखा हूँ आर यूए सिटीजन है या रेजिडेंट आप यूनाइट इस्टेट के सिटीजन है या रेजिडेंट है तो आपको यस करना नहीं तो आप नो करेंगे तो हम इंडियन्स हैं तो हम यहाँ पर न तो यहाँ पर देखेंगे non-US individual के लिए है तो इसलिए हम wadven use करेंगा और यह जो है US वालों के लिए है और business account के लिए है और यह individual के लिए है तो हम इसी को इसलिए select करेंगे उसके वज़ाँ यहाँ पर start wadven farm पर आपको click कर देना है complete होने बाद आपके सामने wadven text farm open हो जाएगा और यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर देखेंगे text identity में नेम में आपको individual name जैसा सो हो रहा है अगर आपने पहले से wadven farm fill up किया था तो same name आपको यहाँ पर रहने देना इसमें कोई भी change आपको नहीं करना है उसके यहाँ पर DBA यानि doing business edge वाला जो option है यह optional है तो आप इसको छोड़ सके इसको आप fill up ना करें तो भी कोई बात नहीं आप आप यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे और पर select कर लेंगे अगर आप देखेंगे यहाँ पर टेक्सपेर identification number दिया तो आपको इसको भी fill up करना होगा यहाँ पर दो आप साना foreign TIN और US TIN ऐसे मैं आपको क्या करना है यहाँ पर foreign TIN वाला जो आप साना इसको fill up कर देना और यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर optional लिखा हु अगर आपके पास pen card number नहीं है तो आप pen card number बनवा लें क्योंकि अगर आप इस farm को fill up करेंगे तो आपको इसकी जरूरत पढ़ने वाली है अब यहाँ पर foreign TIN में हम pen card number इंटर कर देंगे और इंटर करने कौद यहाँ पर next पर क्लिक करने कौद यहाँ पर permanent resident address आपको fill up करना ह state address में आप क्या fill up करेंगे तो पहले से आपने जो adsense account जब बनाते समय जो address आपने दिया हुआ था same address आपको यहाँ पर fill up कर देना है तो आपको scroll करके नीचे आ जाना और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर एक option यह पोस्टल address is same as permanent residence address मतलब उपर जो आपने address fill up किया है अ अब आपको क्या करना है यहाँ पर दुबारा से address को fill up करना है तो मेरा दोनों condition में address जो है यहाँ पर same है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर tick mark कर देंगे और tick mark करने के बाद आपको यहाँ पर next पर click करने के बाद यहाँ पर दुबारा से process हो रहा है तो हम इसको complete होने देते हैं हों यहां पर quantity में आपको क्या करना किलिक करना हो और आपको अपना quantity select कर लेंगाror तो हम यहां पर on tár XL करलेते हैं कांट्री सेलेट करने के बाद hope इस्कुल करके नीचे आ जाना हो और यहां पर special rates एंड condition में आपको यहां पर tick mark करना है और आर्टिकल एंड paragraph पर article 12 and paragraph 2 a second को select कर लेना है और withholding rate को यहाँ पर आपको 15% वाला जो आपसन है इसको select कर लेना है उसके यहाँ पर भी आपको tick mark कर देना उसके बाद आजाना i scroll करके नीचे और यहाँ पर भी tick mark कर देना और यहाँ पर click कर देना और article 7 and paragraph 1 को select कर लेना है और with holding rate को आपको क्या करना है यहाँ पर 0% reduced activity rate जो है इसको select कर देना है उसका यहाँ पर भी आपको tick mark कर देना उसका यहाँ पर motion picture and टीवी डियुल्टी पर भी आपको click करना है और यहाँ पर click करने के बाद article and paragraph पर click करना है और article 12 वाले को select करना है और withholding rate को आपको यहाँ पर 15% reduced rate को select कर देना है उसका यहाँ पर भी tick mark कर देना और tick mark करने गवाद आपको next पर click कर देना है पर click करने गवाद देखें यहाँ पर process हो रहा है तो अब आपको थोड़ा सा wait करना है आपके सामने activity and service performance US वाला option यहाँ पर show करेगा तो यहाँ पर लिखा हुआ अगर आप Google पर कोई activity करते हैं US में तो आपको यहाँ पर yes and no में से किसी एक को select करना है तो हम यहाँ पर no को select करेंगे और यहाँ पर tick mark कर देंगे और उसके यहाँ पर हम next पर click कर देंगे जैसे ही next पर click करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर दो अपसंदियों पहला go paperless दूसरा get document by post document by post करेंगे तो आपको document by post दौरा भेजा जाएगा अगर आपको पेपरलेस करेंगे तो यहाँ पर आपको पेपरलेस इमेल द्वारा मिल जाएगा मिल जाएगा और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर रिकमेंडेट में भी लिखा हुआ पेपलेस डिलेबरी एग्रिमेंट तो आपको इसी को क्या करना है यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेना और एक्सेप्ट करनेक बाद यहाँ पर आपको नेश्ट पर क्लिक कर देना है नेश्ट पर क्लिक करनेक बाद देखें यह फार्म यहाँ पर आपको सो रहा है तो आपको इसक इस टेटर defidavet में आपको क्या करना है यहां पर ٹिक मार्क कर देना है और यहां पर यह पर गत्राइब कर देना है और यहां पर जैसे year पहले से जो भी आपको सो करेगा आपको सेम ऐसे ही रखना इसमें कोई भी change नहीं करना है और यह वाला जो है optional है तो आप इसको ऐसे ही रख सकते हैं और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर यह signature वाला option आ चुका है यहाँ पर submit का जो option दिया आपको यहाँ पर submit पर click कर देना है submit पर click करने पर देखें यह process हो रहा है तो अब आपको थोड़ा सा विर्ट करना है process complete होते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर United State Farm W.A.B.N. का जो status है यहाँ पर approved हो चुका और यहाँ पर जो date था है यहाँ पर change हो चुकी है और यहाँ पर expiry date भी देखेंगे यहाँ पर expiry date भी change हो चुकी है अब आपको इस फार्म को 31 December 2027 के बाद आपको दुबारा से fill up करना होगा आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर लिख कर आ चुका है your text info has been accepted तो इस तरह से आप United State Farm W8 Band को बहुत ही असानी से fill up कर सकते हैं लेकिन अगर आपको इससे related कोई भी question आपको करना है तो आप comment कर सकते हैं हम कोशिस करेंगे आपके question का reply करने का साथी आपको यहाँ पर बता देएं यहाँ पर देखेंगे अगर यहाँ पर हमने सिंगापूर text info जो fill up किया है आपको इसको भी fill up करना होता है अगर आप इसको fill up करना चाहते हैं तो आपको वीडियो के नीचे description में लिंक मिल जाएगा आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं साथी आपको बता दें अगर आपको text info fill up करने का option आता है तो ही आपको इस form को fill up करना है अगर आपके पास यह option नहीं आता है तो आपको इसको fill up करने की जरूरत नहीं है तो आज की studio बस इतना ही मिलते हैं नेस्ट वीडियो में thank you for watching